One two three four five six boom chemical reactions and equations स्वाहा। बट क्या इस तरह से चैप्टर्स पढ़ने से Science में 95% आ पाएँगे? तो ये समझने के लिए हमने रिसर्च चालू की कि class 10th में 95% लाने के लिए चाहिए क्या।
देता हूँ क्रिएटिव सा जो मुझे लग रहा है शायद इसी रात है, और वो भी बेस्ड होता है उन नौ क्वेश्चन पे, वो भी कोई नया नहीं होगा, उन्हीं नौ क्वेश्चन पे बेस्ड क्वेश्चन। मतलब सबसे इंपॉर्टेंट last 10 इयर्स पेपर, अगर अभी तक नहीं लगाए हैं तो स्टार्ट करो, रोज लगाओ। मैं क्लियर बता रहा हूँ, 80% पेपर लास्ट, ये जितने भी रिजल्ट्स मैं आपको दिखाता जा रहा हूँ लगातार, इन्होंने क्या लगाया साल पर, क्या लगाया इन्होंने last 10 इयर्स पेपर, इन्होंने 10 साल के।
ये थे बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट टीचर्स जो ऑनलाइन हमें सजेशंस देते हैं। फिर हमने देखा cbse टॉपर्स क्या कर रहे हैं।
एक ही बार में गो थ्रू करके रिवाइज करना होता है, तो शॉर्ट notes काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं।
हम्म, हम्म। अब एक चीज तुमने नोटिस की होगी कि एंड में notes बनाए। मैंने खुद पर्सनली अपने टाइम पे एंड में ही notes बनाए थे, जिसको मैं हमेशा से तुम्हें समझाते आया हूँ बाकी वीडियोस में, मैजिक बुक करके। एंड में notes बनाने से फायदा क्या होता है कि हम जब प्रिपेयर कर चुके होते हैं तो हमें मालूम होता है कि हाँ प्रीवियस ईयर में क्या-क्या पूछ रहा है, प्लस ये मालूम होता है कि इस साल एक्स्ट्रा क्या-क्या आ रहा है। जैसे इस साल अब एक्स्ट्रा आ रहे हैं एक्टिविटीज के क्वेश्चन, थोड़े बहुत डायग्राम से क्वेश्चन और ncert बॉक्सेस से एक दो क्वेश्चन, प्लस एग्जाम्पलर से भी क्वेश्चंस आ रहे हैं। फिर इन्हीं सारी बातों को ध्यान में रखते हुए स्टार्ट किया मिशन 95% और सबसे पहले बनाना चालू किए notes विथ cbse टॉपर। कैसे? सबसे पहले हमने notes में ये चीज ध्यान रखी यार कि जितने भी पॉइंट्स रहे वो कंसाइज रहें, क्योंकि ये एंड के notes रहेंगे। देखो ये केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन का पहला पेज है, तीन पॉइंट जो शुरू के बहुत बेसिक हैं, फिर उसके बाद ए के क्यू यानी एक्टिविटी के क्वेश्चन। और ये नहीं लिखा कि एक्टिविटी में क्या हो रहा है, पेजेस नहीं वेस्ट किए, टाइम नहीं वेस्ट किया तुम्हारा, डायरेक्ट ये लिखा है कि उस एक्टिविटी क्वेश्चन से क्या आएगा, why magnesium is rubbed with sand paper while burning. फिर उसके बाद कैरेक्टरिस्टिक ऑफ केमिकल रिएक्शन, फिर उसके नीचे आ जाओगे अगले पेजेस पे तो मिलेंगे बी के क्यू, यानी कि जो बॉक्सेस होते हैं ना उससे क्या क्वेश्चन है। कई बार तुमने ये क्वेश्चन देखा होगा, कैल्शियम ऑक्साइड, स्लेक्ड लाइम या फिर ये मार्बल वाला क्वेश्चन, तो इसको बहुत अच्छे फ्लो चार्ट में एक्सप्लेन कर दिया। फिर उसके बाद नीचे आ जाओ एक्टिविटी का एक क्वेश्चन, फिर नीचे आओ तो यहाँ पर बॉक्सेस में साइड में लिखे गई हैं tricks, जिससे तुम्हें तकलीफ ना हो कहीं भी। जैसे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का कैसे होती है, रिएक्टिविटी सीरीज से। फिर उसके बाद यहाँ रिएक्टिविटी सीरीज भी दे दी बगल में। अब छोटी मोटी tricks भी लिख दी कि जो रिड्यूस होता है वो रिड्यूस ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और जो ऑक्सीडाइज हो जाता है वो रिड्यूसिंग एजेंट। फिर एंड में दे दिए ई के क्यू, यानी एग्जाम्पलर के क्वेश्चन, जो जो एक्स्ट्रा टाइप के क्वेश्चंस थे। जैसे ये देखो कि टेस्ट कैसे करना है गैसेस का, ये चीज ncert में मेंशन नहीं है बट बोर्ड एग्जाम में आ जाता है। CO2 का टेस्ट, SO2 का, O2 का, H2 का। फिर उसके बाद सिर्फ ये बात chemistry की नहीं है, हमने पूरी जान लगाकर, रात दिन लगाकर तुम्हारे लिए कंप्लीट किए हैं सारे चैप्टर्स। फिर चाहे हो वो biology, और इन notes को देखकर तुम ये क्लियरली समझ रहे होगे कि कहीं भी कंजूसी नहीं की गई है कि अगर कंसाइज notes हैं, शॉर्ट notes हैं तो कोई पॉइंट मिस हो जाए। एक एक पॉइंट लिखा गया है, PYQs में आंसर के साथ लिखा है यार, हर एक चीज, एक्टिविटीज सारी इंक्लूड की हैं और ई के क्यू भी हर notes में तुम्हें मिल जाएंगे। फिर कंफ्यूजन आती है कि physics में क्या किया, तो physics में ये notes डिजाइन करते वक्त ये चीज ध्यान रखी कि अब physics में सिर्फ न्यूमेरिकल्स नहीं बल्कि एक्टिविटीज से और लॉजिक बेस्ड क्वेश्चंस आ रहे हैं और एक एक चीज को कंसाइज तरीके से समझाने की कोशिश की है। सिर्फ ये नहीं कि notes हाई फाई लगे, बड़े क्लासी लगे। देखो यहाँ पर हिंदी इंग्लिश यानी कि इंग्लिश लैंग्वेज का यूज करके यार एक एक चीज लिख दिया है सिंपल भाषा में कि कोई चीज तुमसे मिस ना हो। और जो सर डायग्राम पूछता है उसके आगे हैशटैग इंपॉर्टेंट है, तो ये इंपॉर्टेंट चीजें याद रखना, भूल ना जाओ कहीं। यूजेस उसके लिए थोड़े बहुत इंटरेस्टिंग बना दिए हैं notes. फिर इसमें भी तुम्हें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस, ई के क्यू मिल जाएंगे। तो chemistry हो, biology हो या physics, हर एक चैप्टर के इस तरह के कंसाइज notes यार, हर एक चीज को दिमाग में लेकर रखा है कि एक्टिविटीज हो, बॉक्सेस हो, एग्जाम्पलर हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, क्या प्रीवियस ईयर के यार 10 साल के पेपर्स एनालाइज करके ये notes बनाए हैं। इनको एक बार पढ़ लोगे तो खुद तुम Science एग्जाम में टेस्ट कर सकते हो कि इन notes की वैलिडिटी कितनी है। और हाँ, अगर यही notes मैं तुम्हें कुछ कॉस्ट पे दे रहा होता तो तुम समझ पाते कि ये notes की वैल्यू क्या है। बट अगर ये चीज मैंने दिल से बनाकर फ्री में तुम्हें दी है तो प्लीज इसका यूज करना। हर एक notes की लिंक, डायरेक्ट ड्राइव की लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। डायरेक्ट पीडीएफ अगर चाहिए तो Telegram channel नो बकवास पर या वेबसाइट PadhleAkshay डॉट कॉम पर मिल जाएगा। और एक स्पेशल चीज, वर्कशीट जिसमें MCQs, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, यहां तक कि केस बेस्ड क्वेश्चंस तक हैं, वो भी हर एक चैप्टर की डिजाइन करके Telegram channel नो बकवास एंड वेबसाइट PadhleAkshay डॉट कॉम पर फ्री ऑफ कॉस्ट दे दी है यार। प्लीज इन चीजों की रिस्पेक्ट करना। और अपने लिए क्या करना है यार, अपने लिए नोटिफिकेशन छेड़ देना इस वीडियो की कि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस मिस ना हो। एंड then क्या, अबे जाना, जा पढ़ ले।